तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी नई वीडियो में और आज मैं बात करने जा रहा हूँ कमलनाथ और उनकी पार्टी कांग्रेस की। तो कांग्रेस वही पार्टी जो मुसलमानों की साथी पार्टी है, जो उनका हर वक्त साथ देती है। दंगे हो या देश का कोई भी संविधान में कोई कानून हो, वो मुसलमानों के साथ हर बार खड़ी रहती है। हर बार उन वामपंथी दलों के साथ खड़ी रहती है जो देश विरोधी है, हिंदू विरोधी है, संस्कृति विरोधी है। तो इन्हीं कमलनाथ जी ने कुछ दिन पहले जब ये बात कही थी कि चुनाव हो जाने दो, सरकार आ जाने दो, मैं मुख्यमंत्री बन गया तो देख लेंगे हिंदुओं को, मुसलमानों के बीच में बैठकर यह बात की थी। ये धर्म निष्पक्षता की बात करते हैं, यह कांग्रेस वही पार्टी है जो बोलती है कि हम धर्म निष्पक्षता की बात करते हैं, हमने सबको इक्वल लिया है। तो क्या इस प्रकार से आप इक्वलिटी जो है ये यहाँ पर ज़ाहिर कर रहे हैं? आप बोलते हैं कि हम हिंदुओं को देख लेंगे, कभी आपने हिंदुओं के यहाँ पर तो आके यही नहीं बोला कि हम मुसलमानों को देख लें। और क्या देख लेंगे भैया, ये देखने का काम आपका है क्या? हाँ, आप तो शुरू से ही उनके साथ ही रहे हैं, लेकिन इस देश का हिंदू ये बिल्कुल भी नहीं समझता है। हर वो हिंदू जो मुसल जो कांग्रेस को वोट देता है, उसे यह समझ लेना चाहिए कि यह वही पार्टी है जिसकी वजह वजह से कश्मीर में पाँच लाख हिंदुओं को रातों रात अपना घर छोड़ना पड़ा था। सेना थी, सीआरपीएफ थी, सरकार थी, क्या कुछ नहीं था। देश के सौ करोड़ हिंदू थे, क्या कर लिया, आना पड़ा। अरे उनके पास लाखों करोड़ों की संपत्ति थी जो उन्हें छोड़कर आना पड़ा है। और अगर यहीं से अब जो बचा भारत है, यहीं पर से भी अगर आपको किसी दिन भागना पड़ेगा तो आप कहाँ जाओगे? इधर पाकिस्तान है, उधर बांग्लादेश है, इधर अफगानिस्तान है, कहाँ जाओगे? समुद्र में डूब मरोगे या क्या? तो भागने से अच्छा है कि समय समय पर इन अराजक तत्वों का विरोध किया जाए। और जो ये पार्टियाँ हैं जो हिंदुओं को, देखिए एक भाजपा ही ऐसी पार्टी है जिन्होंने पूरी देश की बाकी सारी राजनीतिक पार्टियों को ये समझा दिया है कि देश में हिंदू भी रहता है, वो भी सिर्फ इन छः सालों में। इन छः सालों में भाजपा ने सभी को समझा दिया है कि देश में हिंदू रहता है और देश में हिंदू जो चाहता है वो करके दिखा सकता है।